Welcome to studinix. Studinix पे मैं santosh sir आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है बहुत ही अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी तैयारी कर रहे होंगे। तो चलिए फ्रेंड, आज के लेक्चर में हम SSC GD 2022 के लिए 2019 और 2021 तक के जितने भी हिस्ट्री के क्वेश्चन आए थे जो आपके एग्जामों में बार-बार पूछे जा रहे हैं, ठीक है। आज हमारा हिस्ट्री का पार्ट वन है, आज हमारा छोटा लेक्चर रहेगा, उसके बाद पार्ट टू और पार्ट थ्री बड़ा रहेगा, यानी बीस से पचास क्वेश्चन और पचास से सौ क्वेश्चन होंगे, ठीक है। यानी हिस्ट्री के हम टोटल सौ क्वेश्चन करवा देंगे जो आपके आए हुए एग्जाम में पूछे गए थे क्वेश्चन। इससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा और हो सकता है रिपीट करेगा, क्योंकि एसएससी लगभग साठ परसेंट क्वेश्चन रिपीट करता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप आज से आप लोग शाम सात बजे लेक्चर आपको मिल जाएगा, आप लोग पर डे देखते रहिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए आपके सामने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आ चुका है, इसको आप लोग सॉल्व करिए। देखिए क्वेश्चन क्या है, रजिया पहली महिला मुस्लिम शासक भारत के किस तुर्की शासक की बेटी थी? यानी भारत की किस तुर्की शासक की बेटी रजिया थी? आप लोगों को इसका आंसर देना है। तो जल्दी से आप लोग इसका आंसर दीजिए। ऑप्शन क्या है? ऑप्शन इसमें है ए कुतुबुद्दीन ऐबक, या ऑप्शन बी है शमसुद्दीन इल्तुतमिश, ऑप्शन सी है मोइजुद्दीन बहराम और ऑप्शन डी क्या है गयासुद्दीन बलबन। तो जल्दी से इसका आंसर दीजिए फ्रेंड्स, क्या होगा? ऑप्शन बी शमसुद्दीन इल्तुतमिश। किसकी बेटी है? रजिया शमसुद्दीन इल्तुतमिश की बेटी है, ठीक है फ्रेंड्स। इसमें और क्या पॉइंट्स याद करना है? देखिए फ्रेंड्स, इसमें एक पॉइंट और याद कर लीजिएगा, रजिया की हत्या बारह सौ चालीस में हुई थी। इसकी हत्या किन्होंने की थी? तो डाकुओं ने कैथल के पास इनकी हत्या कर दी थी, ठीक है। तो चलिए ये आपका देखिए फ्रेंड्स SSC GD तीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस के शिफ्ट टू में पूछा गया क्वेश्चन है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू, जो कि आपके बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो बार बार रिपीट हो रहा है, ठीक है। क्वेश्चन क्या है? बोध गया एक महा महत्वपूर्ण बौद्ध तीर्थ स्थल क्यों है? यही आपको बताना है, क्यों है। यहाँ गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था, या यहाँ गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था, और ऑप्शन सी क्या है, यहाँ गौतम बुद्ध को महापरिनिर्वाण प्राप्त हुआ था, या ऑप्शन डी क्या है, गौतम बुद्ध ने ज्ञान प्राप्त करने के बाद यहाँ अपना प्रथम उपदेश दिया था। तो जल्दी से इसका आंसर दीजिए, क्या होगा फ्रेंड्स? जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। हाँ, क्या होगा इसका आंसर? यहाँ गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था। कहाँ पे? बोध गया में है, ठीक है फ्रेंड्स। कहाँ पे? बोध गया में। इसमें और देखिए फ्रेंड्स, ये आपके SSC GD तीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस में शिफ्ट वन में पूछा गया क्वेश्चन है। ठीक है फ्रेंड्स, और इसमें क्या पॉइंट्स आप लोगों को पता रहना चाहिए, तो ध्यान दीजिएगा। अब इनको ये पता रहना चाहिए गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ कहाँ हुआ था, तो लुम्बिनी में हुआ था। प्रथम उपदेश इन्होंने सारनाथ में दिया था। किस भाषा में, तो पाली भाषा में। सर्वाधिक उपदेश इन्होंने श्रावस्ती में दिया था। कहाँ पे, श्रावस्ती में। और एक पॉइंट और बचा हुआ है, महापरिनिर्वाण यानी इनकी मृत्यु कहाँ पे हुई थी, कुशीनगर में। कहाँ हुई थी, कुशीनगर में। चलिए फ्रेंड अगला क्वेश्चन देखते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक बाणभट्ट लिखित है, यानी बाणभट्ट द्वारा लिखित कौन सी पुस्तक है आप लोग को बताना है। हर्षचरितम, अकबरनामा, मालवी का मित्रम या अष्टाध्यायी, इसमें से कौन सा ऑप्शन होगा आप लोग जल्दी से बताइए। ये आपका एक बारह दो हज़ार एक बारह दो हज़ार इक्कीस में शिफ्ट वन में पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, हर्षचरितम। ठीक है, बाणभट्ट द्वारा लिखित पुस्तक है। और देखिए अकबरनामा किसने लिखा था ये भी आपको पता रहना चाहिए। तो अकबरनामा अकबरनामा अबुल फजल ने लिखा था। और मालविकाग्निमित्रम किसने लिखा था, कालिदास ने। और अष्टाध्यायी पाणिनि किसने लिखा था, पाणिनि लिखा था। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन क्या है, श्रीलंका में गृह युद्ध कब समाप्त हुआ, यानी श्रीलंका में गृह युद्ध कब समाप्त हुआ था। ऑप्शन ए है 1800 में, ऑप्शन बी है 1909 में, ऑप्शन सी है 2009 में, या ऑप्शन डी है क्या 2001 में। तो इसका जल्दी से आप लोग आंसर दीजिए। इसका आंसर क्या होगा, हाँ ऑप्शन सी 2009 में, यानी 18 मई 2009 में श्रीलंका का गृह युद्ध समाप्त हो गया था। इन इसमें लगभग एक लाख लोग मारे गए थे। कितने, एक लाख लोग मारे गए थे। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपका देखिए ग्यारह दो दो हज़ार उन्नीस के शिफ्ट वन में पूछा गया क्वेश्चन है। जो भी लेक्चर में क्वेश्चन ले रहे हैं फ्रेंड्स आपके SSC GD में पूछे गए सभी क्वेश्चन हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आज आज इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, जीन जेकस रूसो एक प्रसिद्ध थे, क्या थे, सम्राट थे, चिंतक थे, चिकित्सक थे या चित्रकार थे। तो इसका आंसर जल्दी से आप लोग दीजिए। देखिए फ्रेंड्स ये भी आपका ग्यारह दो दो हज़ार उन्नीस के शिफ्ट वन में पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसका आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, हाँ ऑप्शन बी, ये क्या थे, चिंतक थे। ठीक है फ्रेंड्स, और ये सामाजिक समझौता का सिद्धांत भी दिया था किन्होंने, जीन जेकस ने। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये लेक्चर कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज के लेक्चर में बस इतना ही, कल हम ज़रूर मिलेंगे शाम सात बजे, तो कल देखना मत भूलिएगा। चलिए कल मिलते हैं, तब तक के लिए वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you student.